हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका hindi chess videos में। दोस्तों, मैं आशा रखता हूं कि आप और आपके परिवारजन जो है, आपके फैमिली मेम्बर्स, वो सुरक्षित होंगे, वो स्वस्थ होंगे। और मैंने जो है कम्युनिटी पोस्ट एक की थी जिसमें मैंने बोला था क्यों मैं जो है वीडियोस नहीं बना रहा था पिछले कुछ दिनों से। सो आज जो है मैं वीडियो लेके आया हूँ जिसमें हम टिपिकली बात करेंगे कि ओपनिंग मिस्टेक की। आज के इस वीडियो में मैं जो है गेम दिखाने जा रहा हूँ जिसके ऊपर से हम जो है इस टिपिकल मिस्टेक के बारे में बात करेंगे। ऐसा नहीं है कि ऐसी मिस्टेक सिर्फ जो है beginners करते हैं, कई बार जो है एक्सपीरियंस प्लेयर भी इस तरह की मिस्टेक कर देते हैं। सो आइए देखते हैं गेम। ये गेम जो है 1940 में खेली गई थी, जहाँ पे वाइट से खेल रहे अब्राहम कुपचेक वर्सेस ब्लैक से खेल रहे जूलियस पेट्रोस, जहाँ पे वाइट ने गेम की शुरुआत सी फोर यानी कि इंग्लिश ओपनिंग से की and now C five symmetrical structure, knight to F three and knight to C six and now D four, C takes on D four, knight takes on D four and now G six. So ये है दोस्तों अब एक्सीलेटर ड्रैगन सिसिलियन डिफेंस का, जहाँ पे वाइट ने ई फोर खेला और ये है Maroczy bind, bishop to G seven black ने खेला, now bishop to E three, D six, knight to C three. So दोनों जो है अपने अपने पीसेस डेवलप कर रहे हैं, bishop to D seven, bishop to E two and now A six. और यहाँ पे वाइट ने जो है वो कैसल किया और ब्लैक ने खेला रुक टू सी एट। सो रुक को जो है वो हाफ ओपन फाइल पे ले आए। टेक्निकली ये मूव इतनी गलत नहीं है, बट आइडियली आपको क्या करना चाहिए कि आपकी किंग साइड पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करना चाहिए, स्पेशली जब आपका ओपोनेंट ने जो है कैसल कर लिया है और उसके जो है पीसेस अच्छी तरह से प्लेस हो। यहाँ पर स्टिल आपकी नाइट जो है जी एट पे अभी डेवलप नहीं हुई, दैट मीन्स कैसल के लिए जो है अभी भी दो मूव चाहिए यहाँ पे। इस पोजीशन में वाइट ने खेला एच थ्री और ब्लैक ने अब खेला knight to A five. So ये जो है टिपिकली फर्स्ट मिस्टेक है जहाँ पे ब्लैक जो है अटैक के लिए खेल रहा है, अपनी नाइट को जो है एज ऑफ द बोर्ड पे लेके जा रहा है और सी फोर पॉइंट पे अटैक कर रहा है। देखिए इस तरह का अटैक जो है वो सक्सेसफुल होने के चांसेस काफ़ी कम है, स्पेशली जब आपका ओपोनेंट जो है वो आपसे ज़्यादा अच्छा डेवलप हो। सो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि वाइट की पोजीशन जो है अच्छी है क्योंकि उसके सारे के सारे पीसेस डेवलप है, जबकि आप क्या कर रहे हो ओपनिंग में एक ही पीस दोबारा चल रहे हो, वो भी उसको जो है एज ऑफ द बोर्ड पे लेके जा रहे हो। किंग जो है अभी भी सेंटर में है, राइट, किंग साइड के पीसेस को जो है आप प्रायोरिटी नहीं दे रहे हो और आप ऐसी थ्रेट क्रिएट कर रहे हो जिसको ईजिली जो है सेव किया जा सकता है। सो बी थ्री और अब बी फाइव, जबकि इस पोजीशन में knight to C six back जाना चाहिए, बट बी फाइव खेला गया और ये ब्लंडर है। ब्लंडर क्यों है कि यहाँ पे ब्लैक टैक्टिक्स के लिए खेल रहा है। ब्लैक ये सोच रहा है कि अगर कैप्चर होता है देन सिंपली जो है नाइट पे अटैक बन जाएगा, नाइट चली जाएगी, अदरवाइज जो है मैं सिंपली सी फोर पे अटैक करके उधर जो है पॉन विन कर सकता हो। इस पोजीशन में वाइट ने खेला नाइट टू डी फाइव, उन्होंने अपनी नाइट को सेंट्रलाइज किया। एंड now black ने जो है वो मटेरियल विन करने की ट्राई की with B captures on C four. उसका आइडिया ये है कि पॉन कैप्चर सी फोर आता है तो नाइट कैप्चर्स ऑन सी फोर और उसको एक पॉन मिल जाएगा। बट दूसरी ओर दोस्तों डेवलपमेंट में जो है वो काफ़ी पीछे है। सो वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि आप किस तरह से इस तरह के ओपोनेंट को पनिश कर सकते हो। रेडी? यहाँ पे वाइट ने खेला नाइट टू एफ फाइव और ये दोस्तों टिपिकल चीज़ है कि जब आपकी पोजीशन अच्छी होती है तभी टैक्टिक्स जो है आपको फेवर करती है। अगर आपके पीसेस अच्छी जगह पे प्लेस नहीं है, अगर आपने डेवलपमेंट नहीं किया है, तो कभी भी जो है टैक्टिक्स आपको फेवर नहीं करती। यहाँ पे टैक्टिक्स वाइट को फेवर कर रही है क्योंकि सिंपली यहाँ पे जो है ब्लैक अंडर डेवलप है, ब्लैक ने जो है एक ही पीस दोबारा चला है और ब्लैक ने अननेसेसरी अटैक करके मटेरियल विन करने की ट्राई की है। इस पोजीशन में से आप pawn captures on F five खेलते हो, then bishop to B six. So यहाँ पे क्वीन जो है वो ट्रैप हो रही है और आप जो है queen cap sorry bishop captures A one करके कोई ऐसा नहीं सोच सकते हो कि मुझे जो है ज़्यादा कुछ मटेरियल मिल जाएगा, क्योंकि simply queen captures A one आ जाएगा। क्वीन तो अभी भी ट्रैप है, रुक पे भी जो है वो अटैक है। सो नाइट एफ फाइव के बाद गेम में खेला गया bishop captures on F five and now bishop to B six, intermediate move, queen पे अटैक है, क्वीन टू डी सेवन और अब जो है pawn captures on F five. और इस पोजीशन में जो है इस पॉन को मारने का टाइम नहीं है क्योंकि नाइट अंडर अटैक है। यहाँ पे खेला गया queen to B five, but best possible move थी ब्लैक के लिए कि अगेन वो जो है नाइट की पोजीशन इंप्रूव करे, देन नाइट एफ सिक्स करके जो है आगे चल के सिंपली जो है अपने पीसेस डेवलप करने की ट्राई करे। बट यहाँ पे ऑफकोर्स वाइट की पोजीशन बेटर है क्योंकि वाइट खेल सकता है बिशप कैप्चर सी फोर और रुक को लेने का टाइम नहीं है क्योंकि अगर आप रुक को मारते हो and then queen captures and then F six जैसा कुछ खेलना पड़ेगा और उस केस में जो है बिशप कैप्चर्स ए सिक्स और एक्शन तो जो है आपको वापस यहाँ पे देना ही पड़ेगा। बट वाइट के पीसेस जो है वो भी काफ़ी अच्छे प्लेस है, राइट, जबकि ब्लैक के दो पीस देखिए जैसे ऐसे ही पड़े हुए हैं। So basically bishop captures on C four के बाद कंपलसरी नहीं है कि आप जो है okay bishop captures A one Khelo, but वो ना खेलो फिर भी जो है bishop takes on A six आ रहा है और यहाँ पे वाइट की पोजीशन जो है बेटर हो रही है। बट ये जो है बेस्ट पॉसिबल फाइटिंग चांस था ब्लैक के लिए। बट गेम में क्या हुआ कि ई कैप्चर्स ऑन एफ फाइव के बाद ब्लैक ने खेला queen to B five. So ये अनदर टिपिकल मिस्टेक है जहाँ पे आप जो है मटेरियल वापस देने से कतराते हो। जब आपकी पोजीशन बिगड़ जाए तब आपको ध्यान रखना है कि मटेरियल वापस कर दो और जितनी हो सके पोजीशन को इंप्रूव करने की ट्राई करो, अपने किंग को सेव करने की ट्राई करो। सो यहाँ पे वीडियो पॉज करके सोचिए कि आपको क्या खेलना चाहिए। रेडी? देखिए यहाँ पे वाइट ने खेला रुक टू सी वन, काफ़ी काम मूव है, बट साथ साथ जो है एक काफ़ी बढ़िया टैक्टिक्स उन्होंने बिल्डअप की है।
इस पोजीशन में ब्लैक ने खेला knight to F six. Of course जो है यहाँ पे ब्लैक कुछ भी कैप्चर नहीं कर सकता, pawn capture I mean pawn move करता है तो क्वीन जा रही है, रुक भी जा रहा है, राइट। दूसरी ओर जो है नाइट सेंट्रलाइज काफ़ी अच्छी है और यहाँ पे आप जो है पोन ई सिक्स करते हो या ऐसा कुछ भी करते हो, देन उसमें किस तरह की टैक्टिक्स आ रही है वो हमें अभी पता चलने वाला है, क्योंकि गेम में जो है ब्लैक ने स्लाइटली ई सिक्स से ज़्यादा थोड़ी अच्छी मूव खेली, उसने खेला knight to F six, but game जो है दोस्तों अब जस्ट फिनिश है। यहाँ पे वाइट ने खेला pawn captures on C four, queen पे अटैक है और इस पोजीशन में जो है गेम इज़ ऑलरेडी लॉस, क्योंकि आपकी ये नाइट जो है बाई फोर्स जा रही है, राइट। वैसे देखा जाए तो क्या होगा कि यहाँ पे आप खेल सकते हो क्वीन डी सेवन, बट उस केस में सिंपली जो है बिशप कैप्चर्स ए फाइव आ जाएगा। रीज़न ये है कि आप इस क्वीन को लेके जाओगे कहाँ। यहाँ पे ऐसा लग रहा है क्योंकि पोन पे जो है वो तीन अटैक है, बट वाइट के पास जो है काफ़ी बढ़िया टैक्टिक्स है जिसकी वजह से यहाँ पे जो है सी फोर पे पोन को कैप्चर नहीं किया जा सकता। दैट मीन्स ए फाइव वाली नाइट फ्री में जा रही है। बट ब्लैक ने सोचा कि वो जो है सी फोर पोन को कैप्चर कर सकता है, उसने खेला knight captures on C four. So video को पॉज कीजिए और सोचिए कि क्या खेलना चाहिए यहाँ पे। रेडी दोस्तों, यहाँ पे वाइट ने खेला rook captures on C four. So point क्या है? पॉइंट ये है कि अगर आप रुक से कैप्चर करते हो then knight to C seven check में जो है क्वीन चली जाएगी, क्योंकि रुक तो पीन है यहाँ पे, और रुक कैप्चर्स और बाद में जो है bishop captures, pawn takes, right, and then जो है bishop capture C seven. So ऐसा भी नहीं है कि क्वीन के सामने आपको कुछ जो है ज़्यादा मटेरियल मिल रहा है। और उसी तरह से रुक टेक्स ऑन सी फोर के बाद से आप ट्राई करते हो queen captures D five, but उस केस में simply rook takes on C eight check, king D seven, rook C seven check, king E eight, and then जो है क्वीन टू ए फोर, और ब्लैक जो है यहाँ पे टोटल लॉस है। सो गेम में क्या हुआ कि रुक कैप्चर सी फोर के बाद ब्लैक ने अपनी क्वीन दे दी, बट अभी जो है काफ़ी कुछ लेट हो चुका है। यहाँ पर गेम में कुछ बचा नहीं है। Bishop captures, rook takes, and then जो है queen to E two, simply checkmate की थ्रेट है, साथ साथ रुक पे अटैक है। So knight captures on D five खेला गया, but now queen captures on C four, knight captures B six and queen to C six. और यहाँ पे जो है ब्लैक ने फाइनल गलती कर दी, बट इससे जो है कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। से आप जो है इवन किंग खेलते हो डी एट पे, then also queen capture B six जो है वहाँ पे सिंपल विनिंग है, बट ब्लैक ने खेला नाइट टू डी सेवन और एक ही मूव में चेकमेट अलाउ कर दी। So queen to C eight is a checkmate. So दोस्तों, कैसा लगा आपको आज का वीडियो और ये गेम? आई होप मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, बाय बाय।